And welcome you all at Indo Pathshala. आज का टॉपिक है हमारे पास sports की कुछ इंपॉर्टेंट Trophies और कप्स, वो किससे संबंधित होते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? तो मर्डेका कप का संबंध है आपका फुटबॉल से। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे मर्डेका का संबंध है फुटबॉल से और ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है मलेशिया के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है दलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो दलीप ट्रॉफी का संबंध होता है आपका क्रिकेट से। यहाँ पे आप देख सकते हैं द दलीप ट्रॉफी, इसका नेम रखा गया है कुमार श्री दलीप सिन्ही जी के ऊपर। ठीक है, के एस दलीप सिन्ही जी। और ये एक domestic first class cricket tournament है जो प्ले किया जाता है टीमों के बीच में, जो मतलब जो ज्योग्राफिकल तौर पे रिप्रेजेंट करती हैं अपने स्टेट को। ठीक है, उन टीम्स का ये गेम होता है प्रॉपरली। और प्रीवियसली देखें तो ये कंटेस्ट थ्री टीम के बीच में होता था, जिसका नाम था आपका इंडिया रेड, इंडिया ब्लू और इंडिया ग्रीन। लेकिन 2016-17 के बाद से जो टूर्नामेंट है ये प्ले किया जाता है उन टीमों के बीच में जिन टीमों को बीसीसीआई सेलेक्ट करती है। ठीक है, क्योंकि एपेक्स बॉडी है जो क्रिकेट की, वो आपकी बीसीसीआई है देश के अंदर। ओके, फिलहाल ये आप देख लीजिए जो टूर्नामेंट है इसको इंस्टीट्यूट किया गया था 1961 में बीसीसीआई के द्वारा। ओके, नेक्स्ट है यूरोपीय चैंपियंस कप या हेनेकन कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो इस खेल का संबंध है रग्बी से। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे यूरोपियन चैंपियंस कप, इसका संबंध है आपका रग्बी एसोसिएट्स। तो अगर आप देखेंगे यूरोपियन चैंपियंस कप या हेनेकन कप किससे संबंधित है, तो ये रग्बी स्पोर्ट से रिलेटेड है। नेक्स्ट है with which of the following games और sport is the Sultan Azlan Shah cup associated? तो इसका संबंध है आपका हॉकी से। सुल्तान अजलान शाह कप ये annual international men's hockey tournament है जिसकी शुरुआत हुई थी 1983 के अंदर। ठीक है, और जब इसकी शुरुआत हुई थी तो ये साल में दो बार खेला जाता था, पर इसको एनुअल इवेंट के तौर पे कन्वर्ट कर दिया गया 1998 में। नेक्स्ट है हमारे पास वल्लम काली किस तरह का पारंपरिक खेल है? तो वल्लम काली ये बोट रेसिंग है, C is the correct answer. यहाँ पे आप देखेंगे Vallam Kali is a Kerala based traditional boat race. ठीक है, और इसमें कैनॉय रेसिंग होती है, जनरली देखा जाता है ऐसे ग्रुप बना करके, यहाँ पे देख रहे हो ऐसे ग्रुप बना करके रेस की जाती है। एक इंटीग्रेटेड वे में सब लोग अपना पैडल चलाते हैं, पैडल फॉरवर्ड करते हैं और जो जीतता है फिर तो वो जीतता ही है। खैर, और ये जो सेलिब्रेट की जाती है ये सेलिब्रेट की जाती है ओनम फेस्टिवल के टाइम पर। ठीक है, जो कि एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। नेक्स्ट है ला लीगा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ला लीगा का संबंध है आपका फुटबॉल से। ठीक है, B is the correct answer. Next है Uber cup is associated with which sport? तो उबेर कप का संबंध है आपका बैडमिंटन से।
यहाँ पे देखेंगे उबेर कप, ये जो ट्रॉफी है ये ये रिप्रेजेंट करती है women's world championship in the sport of badminton, ठीक है। तो इसको याद रखना, ये वुमेन वर्ल्ड चैंपियनशिप को रिप्रेजेंट करती है बैडमिंटन के अंदर। और जो कप है ये कंट्रीब्यूट करता है मिस्टर एच एस उबेर को, ठीक है, या फिर ऊबर भी आप बोल सकते हैं। फ्रॉम इंग्लिश चैंपियन, ये मतलब ब्रिटेन के ही थे और 1956 के अंदर ये बहुत ज़्यादा फेमस थे। और ये सीरीज़ है वुमेन इंटरनेशनल टीम्स की, ये भी याद रखना लास्ट में लिखा हुआ है। और ये हर तीन साल में खेली जाती है। नेक्स्ट है आपके पास Aga Khan cup, Aga Khan gold cup is associated with which of the following sports. तो आगा खान गोल्ड कप का संबंध है फुटबॉल से। दो हैं, देखो आगा खान कप है और आगा खान गोल्ड कप है। तो आगा खान गोल्ड कप का संबंध है आपका फुटबॉल से। इसकी ऑर्गेनाइजिंग बॉडी है पाकिस्तान, ठीक है, और बांग्लादेश, ये दो मिलकर के इसको शुरुआत करती करी थी इन्होंने। इसकी शुरुआत हुई थी 1958 के अंदर ही और इसको एबॉलिश कर दिया गया था 1981 के अंदर। और जो रीजन है ये एशिया के अंदर ही खेली जाती है, इसके बाहर के कंट्रीज में शामिल नहीं होते। आगा खां कप जो है इसका संबंध होता है हॉकी से, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा था। आगा खां का संबंध है हॉकी से, आगा खां गोल्ड कप का संबंध है फुटबॉल से, इसमें कंफ्यूज मत होना। नेक्स्ट है विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध है क्रिकेट से, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे Vijay Hazare trophy is also known as the Ranji one day trophy. It was started in 2002 और 2003। और इसमें क्या होता था, लिमिटेड ओवर होते थे, डोमेस्टिक कंपटीशन था ये। और इसमें जो जो टीम होती थी ना, उन सब टीमों का नाम लिखा होता था ट्रॉफी के ऊपर। वेल, जो आपको याद रखना है वो यही है कि विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध किससे है, क्रिकेट से है, जो कि वन डे ट्रॉफी थी, ठीक है। यानी कि इसमें फिफ्टी फिफ्टी जो होते थे ओवर होते थे, वन डे तो वही होता है ना फिफ्टी फिफ्टी वाले। और it is named after famous Indian cricket Vijay Hazare, तो उन्हीं के नाम पे इसको नाम रखा गया है। नेक्स्ट है हमारे पास विम्बलडन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो विम्बलडन ट्रॉफी का संबंध है आपका टेनिस से, ठीक। विम्बलडन चैंपियनशिप की अगर आप बात करोगे तो ये टेनिस का ओल्डेस्ट टूर्नामेंट है वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। और ये ओनली प्ले गेम भी है जो कि आपका ग्रास पे खेला जाता है, ठीक है। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है आपके पास मुरुगप्पा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो मुरुगप्पा का संबंध है आपका हॉकी से, ठीक है। नेक्स्ट है भारतीय खेल प्राधिकरण का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो इसका गठन किया गया था आपका 1984 के अंदर। यहाँ पे आप देखेंगे 1984 में बना था, अब जाहिर सी बात है। और हाँ, ये रजिस्टर्ड सोसाइटी के तौर पे आ, मतलब एक तरह से इसको बनाया गया है सोसाइटी के तौर पे। और इसका काम तो वही है कि स्पोर्ट्स को ये प्रमोट करेगा। और ये किसके अंदर काम करता है ये इंपॉर्टेंट है। जो मिनिस्ट्री है इसकी वो है ministry of youth affairs and sports, okay. Next है वॉकर कप किस खेल से संबंधित है? तो वॉकर कप का संबंध है आपका गोल्फ से, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे वॉकर कप, ये जॉर्ज हर्बर्ट वॉकर के नाम पे इसका नाम रखा गया है, जो कि 1920 में यूएसए के प्रेसिडेंट थे United States of golf association के अंदर, ठीक है। वॉकर कप का संबंध आपका गोल्फ से है।
नेक्स्ट है हमारे पास Sultan Johor cup is associated with which sport. तो इसका संबंध है आपका हॉकी से। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो इसकी जो स्थापना है इस गेम की, इस ट्रॉफी की जो शुरुआत की गई थी वो 2011 में की गई थी। इसमें शुरुआत में छः टीम थी, अभी इसमें आठ हैं और इसकी शुरुआत करने वाला देश था मलेशिया। ठीक है, नेक्स्ट है BC Roy trophy is associated with which sport. तो इसका संबंध है आपका फुटबॉल से। इसके बारे में अगर हमारे पास कुछ है तो यहाँ पे लिखा हुआ है, ये इंस्टीट्यूट की गई थी आपकी ऑल और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा 1962 के अंदर। इसको इंट्रोड्यूस किया गया था जो फॉर्मर सीएम थे वेस्ट बंगाल के मिस्टर बिंधन चंद्र रॉय की मेमोरी के रूप में। ओके, नेक्स्ट है the Durand cup and Santosh trophy and Rovers cup are related to which sport. तो याद रखना इन सभी कप और ट्रॉफी का संबंध आपका फुटबॉल से है। डूरंड कप के बारे में अगर हम देखेंगे तो ये ओल्डेस्ट फुटबॉल टूर्नामेंट है इंडिया के अंदर, और जो टूर्नामेंट है ये सबसे पहले हुआ था 1888 में अन्ना डेल शिमला के अंदर। ठीक है, रोवर्स कप के बारे में बात करेंगे तो ये एनुअल फुटबॉल टूर्नामेंट है इंडिया का और ये सेकंड ओल्डेस्ट टूर्नामेंट है, इसके बारे में याद रखना। 1891 में इसकी शुरुआत हुई थी महाराष्ट्र के अंदर। संतोष ट्रॉफी की बात करोगे तो ये इंडियन फुटबॉल टूर्नामेंट ही है और ये इसमें क्या होता है ना, सारे स्टेट्स मिलकर खेलते हैं, साथ में गवर्नमेंट के कुछ इंस्टीट्यूशन भी होते हैं ना, वो भी पार्टिसिपेट करते हैं और ये 1941 से खेला जा रहा है। नेक्स्ट है हमारे पास होलकर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो होलकर ट्रॉफी का संबंध है आपका ब्रिज से। इसके बारे में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है होलकर ट्रॉफी ये एसोसिएट है आपके ब्रिज स्पोर्ट से। जनरली ना आपका ये जो ताश खेला जाता है वही होता है ये, ठीक है। उसमें चार लोग मैक्सिमम खेल सकते हैं। इसके सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जग्गी शिवदासिनी। ये इन्होंने 1976 के अंदर खेलना शुरू किया था और बहुत सारी ट्रॉफी इन्होंने जीती हैं, यानी कि बहुत सारी ट्रॉफी जीती हैं इससे संबंधित, और वो भी कई बार। नेक्स्ट है आपका ईरानी कप किस खेल से संबंधित है? तो ईरानी कप का संबंध है आपका फुटबॉल से। यहाँ पे देख सकते हो ईरानी कप ये टूर्नामेंट है, 1959 से 60 के बीच में शुरू हुआ था और इसकी भी शुरुआत जो है वो बीसीसीआई के फॉर्मर जो चीफ थे, ठीक है, जेड आर ईरानी, उन्हीं की मेमोरी में इसकी शुरुआत की गई थी। जनरली इसमें क्या होता है, जो रणजी ट्रॉफी की विनिंग टीम होती है ना, वो इसमें खेलती है बाकी टीमों के साथ में। ओके, 959 से 60 के बीच में इसका फर्स्ट मैच खेला गया था। नेक्स्ट है हमारे पास अग्रवाल कप किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे बना हुआ भी है, D is the correct answer. Agarwal cup का संबंध है आपका बैडमिंटन से। नेक्स्ट है William Jones cup is associated with which sport? तो इसका संबंध है बास्केटबॉल से। यहाँ पे देख सकते हैं विलियम जोन्स कप, इसका नेम जो है ये रेनाटो विलियम जोन्स के नाम पे इसका रुखा रखा गया है। जो इसके फाउंडर थे वो थे इंटरनेशनल बास्केट फेडरेशन, फीबा के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। James Naismith is called the father of basketball, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास Dhyanchand trophy is related to which sport? तो ये हॉकी से संबंधित है, ठीक है। ध्यानचंद ट्रॉफी ये हॉकी से संबंधित है। ध्यानचंद का खैर इनके बारे में हर कोई जानता ही है।
जो हिटलर थे उन्होंने भी बोला था कि आप हमारी टीम में आ जाओ, जर्मन की तरफ से खेलो। खैर उन्होंने मना कर दिया था। ग्रेटेस्ट हॉकी प्लेयर हैं ये of all the time, under, under his leadership इन्होंने तीन ओलंपिक हॉकी मेडल जीते थे, ठीक है, और इंडिया को जिताए भी थे। जनरली आप देखोगे तो 1928 में, 1932 में, 1936 में। ओके, बस इसमें याद रखना है। जनरली बोलते हैं ना, इनकी जो स्टिक थी उसको विजार्ड बोलते थे, the magician. He served as a major in the army, और ही उनको अवार्ड मिला था पद्म भूषण का 1956 में। उनकी ऑटोबायोग्राफी है गोल, और जो उनका बर्थ है वो है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को, जिसको नेशनल स्पोर्ट्स डे के तौर पे मनाया जाता है। नेक्स्ट है आपके पास Kalinga cup are related to which sport. तो कलिंगा कप का संबंध है आपका फुटबॉल से, ठीक है, और ये एनुअली खेला जाता है उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट है Beighton cup is associated with which sport. तो इसका संबंध है आपका हॉकी से। बेटन कप का संबंध हॉकी से है, जो कि शुरुआत की गई थी इसकी 1895 के अंदर, और कंपोज किया गया था इसको बंगाल हॉकी एसोसिएशन के द्वारा। नेक्स्ट है confederation cup are related to which sports. तो कॉन्फेडरेशन कप का संबंध है आपका फुटबॉल से, ठीक है। जो फीफा है, FIFA confederation cup was an international association football tournament, ये सबको पता ही है, और ये मेंस नेशनल टीम के द्वारा खेला जाता है, और ये हर चार साल में खेला जाता है, फीफा इसको ऑर्गेनाइज करता है। नेक्स्ट है आपके पास Thomas cup is associated with which sport. तो थॉमस कप का संबंध है आपके पास बैडमिंटन से, ठीक है। थॉमस कप का संबंध बैडमिंटन से है। 1939 में इसकी शुरुआत हुई थी सर जॉर्ज थॉमस के नाम पर, ठीक है, उन्हीं को डोनेट किया जाता है इस कप को। थॉमस कप ये वर्ल्ड मेंस टीम चैंपियनशिप होती है, इसको याद रखना, ठीक है। और Uber cup is known as world team championship for women. तो ये वाला उबर कप जो है ये वुमेन के लिए है और थॉमस कप आपका मैन के लिए है, सेम प्लेटफॉर्म पे। नेक्स्ट है आपके पास Yonex cup are related to which sport. तो योनेक्स का संबंध है आपका बैडमिंटन से, ठीक है। योनेक्स कप बैडमिंटन से संबंधित है और ऑर्गेनाइज किया जाता है बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के द्वारा, बी ए आई, और the tournament is held in Delhi. और जो इसका ग्रैंड प्रिक्स, गोल्ड प्रिक्स, ये जो ये भी इसके कुछ इवेंट है, इसको याद रखना आपको, ठीक है। मतलब इसके कुछ पार्ट हैं जो इसमें आपका ये ग्रैंड प्रिक्स गोल्ड और ग्रैंड प्रिक्स इवेंट हैं इसमें जो खेले जाते हैं। नेक्स्ट है आपके पास Ranji trophy are related to which sport. तो रणजी ट्रॉफी का संबंध है आपका क्रिकेट से, ठीक है। रणजी ट्रॉफी के बारे में देखोगे तो ये डोमेस्टिक क्लास लेवल का क्रिकेट टूर्नामेंट है और सबसे पुराना क्रिकेट भी खेला जाता है, मतलब, अ, वन डे ट्रॉफी के तौर पे सबसे पुराना खेला जाता है। इसी खेल के थ्रू आपके मेन प्लेयर को चुना जाता है जो कि इंडिया क्रिकेट टीम में खेलते हैं। शुरुआत हुई थी इसकी 1934 के अंदर, ठीक है। और ये रीजनल स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन जो है वो उसको रिप्रेजेंट करते हैं, और जो स्टेट हैं या फिर स्पेसिफिक ज्योग्राफी के जो लोग हैं वो आकर के इसमें खेलते हैं। आइजनहावर कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो इसका संबंध है आपका गोल्फ से। आपको याद रखना है जो आइजनहावर ट्रॉफी है इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन के द्वारा, और ये फर्स्ट टाइम खेला गया था आपका 1958 में। और जिसका नाम है आइजनहावर, ये यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पर, तो उन्हीं को डिनोट किया जाता है, ड्वाइट डी आइजनहावर। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which of the following trophy is related to badminton sport where there no prize money for the winner. Badminton world federation world championship, ठीक है, तो इसमें किसी को भी कुछ पुरस्कार नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको याद रखना है जो आपका B W F world championship है, इसकी शुरुआत हुई थी 1977 के अंदर। 1983 तक ये जो गेम है ये तीन साल में एक बार खेला जाता था, पर अभी इसको चेंज करके ये हर साल खेला जाता है, ठीक है। और बस इसमें ये आपको जो याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास Ryder Cup is associated with which sport. तो राइडर कप का संबंध है आपका गोल्फ से। राइडर कप के बारे में आप याद रखेंगे ये मेंस गोल्फ कंपटीशन है जो कि यूरोप और यूएसए के बीच में खेला जाता है। नेक्स्ट है आपके पास the Rangaswamy cup is associated with which sport. तो इसका संबंध है आपका हॉकी से। रंगास्वामी कप के बारे में आपको याद रखना है ये हॉकी से संबंधित है, ठीक है। और रंगास्वामी कप ये फर्स्ट टाइम खेला गया था 1928 के अंदर, ओके। और इसी गेम के थ्रू आपके जो मेन गेम होता है ना, आपका नेशनल टीम होती है, उसके लिए प्लेयर्स को चुना जाता है। नेक्स्ट है आपके पास बेगम हजरत महल कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है आपका फुटबॉल से, ठीक है। बेगम हजरत महल कप ये एसोसिएट है आपका फुटबॉल से, इसको याद रखना। और ये अवध की बेगम थी। सुदीरमन कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो सुदीरमन कप का संबंध है आपका बैडमिंटन से। यहाँ पे आप देख सकते हो सुदीरमन कप, इसका संबंध है बैडमिंटन से और ये हर दो साल में खेला जाता है, ठीक है। फर्स्ट टाइम जब ये हेल्ड हुआ था बंग कार्नो स्टेडियम के अंदर, तो वहाँ पे जो मतलब जकार्ता इंडोनेशिया के अंदर है, यहाँ पे 28 देशों ने भाग लिया था। और 89 के बाद से आप देखेंगे तो सिर्फ तीन देश हैं जिस जिन्होंने जो कप है ये जीता है लगातार, वो हैं आपके इंडोनेशिया, कोरिया, ये जन, मतलब डेफिनेटली ये साउथ कोरिया है, और आपका चाइना, ठीक है। और ये यही तीन देश हैं जो लगातार इस सुदीरमन कप को जीतते आए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास राजमाता विजय राजे सिंधिया प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो इसका संबंध है आपका क्रिकेट से। यहाँ पे इसके बारे में आप पूरा देख सकते हो, लिखा हुआ है, इतना ज़्यादा खास नहीं है, बस नॉर्मली पढ़ लेना। सिंधिया फैमिली के बारे में यहाँ पे लिख दिया है। और राजमाता विजय हज़ार विजय राजे सिंधिया, ये इसका संबंध क्रिकेट से है, ये आपको जनरली याद रखना है। और अभी जो इनके बेटे हैं उनको बीजेपी में सांसद हैं, ठीक है। यहाँ होता है इस वीडियो का एंड। जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.